Question number 10, cost of 4 dozen bananas is रुपये 104। How many bananas can be purchase for रुपये 6.50। यहाँ पे बताया गया है कि 4 डजन बनानाज का कॉस्ट क्या है, रुपये 104, और पूछा गया है कि रुपये 6.50 में कितने बनानाज परचेज किए जा सकते हैं। कि 1 डजन इक्वल टू 12, देयरफॉर 4 डजन का मतलब क्या होगा, किसी भी चीज़ के 4 डजन है, that means number of object कितना है वो नंबर में कितना होगा। तो यहाँ पर आप 4 इंटू ट्वेल्व कर दीजिए, 12 का 4 टाइम्स, that means 48। तो 4 डजन बनानाज मीन्स 48 बनानाज का कॉस्ट दिया है रुपये 104। तो लिख लेते हैं इसे, number of bananas can be purchase for रुपये 104। 104 में कितने बनानाज परचेज किए जा सकते हैं, 4 डजन। 4 डजन मीन्स 48। तो अब हम ये फाइंड करेंगे कि 1 रुपए में कितने बनानाज परचेज किए जा सकते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे number of bananas can be purchase for रुपए 1। तो यहाँ पर 104 में 48 bananas, more money more bananas. अब यहाँ पे लेस मनी हो गया है, मनी कम है तो बनानाज भी कम आएगा, और लेस के लिए हम क्या करते हैं, डिवाइड। तो नंबर ऑफ बनानाज को डिवाइड कर देंगे 104 से, या इसे लिखना चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं 48 अपान 104। तो यहाँ पर 1 रुपए में 48 अपान 104 बनाना आते हैं। अब ये पूछा है कि रुपए 6.50, तो अब रुपए 6.50 में कितने बनानाज परचेज कर सकते हैं। तो इसका तो हम लिखेंगे यहाँ पर number of bananas can be purchase for रुपए 6.50। तो यहाँ पर मोर मनी मोर बनानाज, और मोर के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो 1 रुपए में जितने बनानाज खरीदे जा सकते हैं that means 48 upon 104, इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे 6.50 का, तो ये पता चलेगा कि 6.50 में कितने बनानाज आएंगे। तो देखिए 48 अपान 104 लिखा हुआ है, 48 अपान 104 मल्टीप्लाइड विथ, अब 6.50 है तो 2 डेसिमल प्लेस का नंबर है, तो डेसिमल पॉइंट हटाएंगे तो इसके अपान में यहाँ पे 100 लिखना होगा। अब डिवाइड करते हैं, देखिए 650 को हम 50 से डिवाइड करते हैं, तो 50 से जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ वैल्यू आएगी 13, और 50 से इसे डिवाइड करेंगे तो वैल्यू 2 आएगी।
अब थर्टीन वन हंड्रेड फोर दोनों ही थर्टीन से डिविजिबल है, थर्टीन वन जा थर्टीन और वन हंड्रेड फोर को डिवाइड करेंगे थर्टीन से तो एट आएगा। अब एट और फोर्टी एट दोनों एट से डिविजिबल हैं, एट वन जा एट, एट सिक्स जा फोर्टी एट। तो यहाँ पर न्यूमरेटर में six into one that mean six और अपान में टू है तो ये टू लिखेंगे। ये दोनों भी टू से डिविजिबल हो जाएंगे, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो ये वैल्यू आ गई थ्री। तो रुपए सिक्स पॉइंट फाइव जीरो में कितने बनाना परचेज किए जा सकते हैं, थ्री। अब हम आंसर का स्टेटमेंट बना के लिखेंगे। जैसे क्वेश्चन में पूछा गया था how many bananas can be purchase for रुपए सिक्स पॉइंट फाइव जीरो, तो हम लिखेंगे three bananas can be purchase for रुपए सिक्स पॉइंट फाइव जीरो। तो स्टेटमेंट लिख लेते हैं इसका। Hence three bananas can be purchase for रुपए six point five zero. Let's do question number eleven. Question number eleven, the cost of eighteen chairs is रुपए twenty two thousand seven hundred seventy. How many such chairs can be bought for रुपए टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो यहाँ पर एटीन चेयर्स का कॉस्ट दिया हुआ है और हमसे ये पूछा गया है कि रुपए टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी में कितनी चेयर्स आएंगी। तो हम पहले ये फाइंड करेंगे कि वन रुपए में कितनी चेयर्स आएंगी, ये पता चल जाए तो ये आसानी से फाइंड किया जा सकता है कि रुपए टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी में कितनी चेयर आएंगी। तो ये सॉल्व करते हैं। तो पहले लिखेंगे number of chairs can be bought for रुपए twenty two thousand seven hundred seventy equal to eighteen. तो, तो वन रुपए में कितनी चेयर्स आएंगी, more money more chairs, less money less chairs. तो लेस के लिए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो हम ये फाइंड करते हैं कि वन रुपए में कितनी चेयर्स आएंगी। तो यहाँ पर एटीन को डिवाइड कर देंगे, एटीन चेयर्स कितने में आती हैं, रुपए twenty two thousand seven hundred seventy. तो एटीन को twenty two thousand seven hundred seventy से डिवाइड कर देंगे तो ये पता चल जाएगा रुपए वन में कितनी चेयर आएंगी। तो वन रुपए में इतनी चेयर आती हैं, मोर रुपीज मोर चेयर्स, ज़्यादा रुपया होगा तो ज़्यादा चेयर आएंगी, तो इसके लिए मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ फाइंड करते हैं कि रुपए टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी में कितनी चेयर्स आएंगी। तो वन रुपए में जितनी चेयर आती हैं that means eighteen upon twenty two thousand seven hundred seventy का टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी टाइम्स कर देंगे तो ये पता चल जाएगा इस अमाउंट में कितनी चेयर आएंगी। अब इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए पहले तो ये दोनों ही टेन से डिविजिबल हैं, तो टेन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा ट्वेंटी टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन और इसे टेन से डिवाइड करेंगे तो वन थाउजेंड ट्वेल्व आ जाएगा। अब ये दोनों ही नंबर इलेवन से डिविजिबल हैं, तो इलेवन से डिवाइड कर देते हैं दोनों को। तो टू थाउजेंड टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन को जब इलेवन से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगी टू हंड्रेड सेवन और वन थाउजेंड ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगी नाइन्टी टू। अब 18 और 207 दोनों 9 से डिविजिबल, तो डिवाइड करते हैं 9 टू जा 18 और 207 को जब 9 से डिवाइड करेंगे तो 23 आएगा। तो यहाँ पर वैल्यू क्या मिलेगी हमें, टू इंटू नाइन्टी टू और डिनोमिनेटर में 23। अब यहाँ पर 23 92 दोनों 23 से डिविजिबल हैं, 23 वन जा 23 और 92 को 23 से डिवाइड करेंगे तो 4 आएगा। अब ये टू इंटू फोर एट आ गया, दैट मीन्स रुपए 10,120 में 8 चेयर्स परचेज की जा सकती हैं। तो आंसर का स्टेटमेंट बना लेते हैं। Hence 8 chairs can be bought for रुपए 10,120. In this way we have completed question number 11. Let's do question number 12. Question 12, a car travels 195 kilometer in 3 hours. एक कार 3 आवर्स में 195 किलोमीटर ट्रेवल करती है। फर्स्ट में पूछा गया है how long it take to travel 520 kilometre. अगर कार को 520 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करना हो तो कितना टाइम लगाएगी। और सेकेंड पार्ट में पूछा गया है how far will it travel in 7 hours with the same speed. अगर इसी स्पीड से जा रही है कार तो 7 आवर में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। तो फर्स्ट में क्या पूछा गया है, ट्रेवल 520 किलोमीटर में कितना टाइम लगेगा। तो time taken by the car to travel 195 kilometre equal to 3 hours. तो हम ये फाइंड करेंगे कि 1 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा। तो यहाँ पर more kilometres more time, less kilometre less time, और लेस के लिए क्या करते हैं डिवाइड। तो इस 3 को डिवाइड कर देंगे 195 से, और ये वैल्यू आवर में है तो आवर ही लिखेंगे। इतने आवर्स का टाइम लगेगा उसे 1 किलोमीटर ट्रेवल करने में। अब इसे यहाँ पे सिंप्लीफाई नहीं करते हैं, अभी हमें और भी कैलकुलेशन करना है तो एक साथ हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे। अब जब 1 किलोमीटर में पता चल गया है कि उसे कितना टाइम लगने वाला है, तो 520 किलोमीटर में कितना टाइम लगेगा, मोर किलोमीटर्स मोर टाइम, किलोमीटर की वैल्यू ज़्यादा हो गई तो ज़्यादा टाइम लगेगा, और मोर के लिए क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ जो भी टाइम लिखा था three upon one hundred ninety five का 520 टाइम्स कर देना है, दैट मीन्स 520 से मल्टीप्लाई कर देना है, और ये वैल्यू आवर्स में आएगी। अब इसे सॉल्व करते हैं तो 3 और 195 दोनों ही 3 से डिविजिबल हैं, 3 वन जा 3 और 195 को 3 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 39। अब यहाँ पर 39 और 520 दोनों ही 3 से डिविजिबल हैं, तो 3 से डिवाइड करते हैं 39 को तो वैल्यू आएगी 13, और 520 को 3 से डिवाइड करते हैं तो 104 आता है।
अब 104 और 13 दोनों ही 13 से डिविजिबल हैं, 13 वन जा 13 और 104 को डिवाइड करेंगे 13 से तो 8 आएगा। तो 1 इंटू एट डिनोमिनेटर में है 1, दैट मीन्स वैल्यू क्या आ गई 8 आवर्स। दैट मीन्स 520 किलोमीटर ट्रेवल करने में कार को 8 आवर्स लगेंगे। तो ये इसका आंसर है। स्टेटमेंट बना के लिख सकते हैं या फिर यहीं पे हम आंसर लिख सकते हैं इस तरह से कि ये आंसर हो गया फर्स्ट क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट का आंसर ये हो गया। ऐसे ही अब सेकेंड पार्ट के लिए सॉल्व करते हैं इसे। सेकेंड पार्ट में है how far will it travel in 7 hours with the same speed. 7 hour में कितना कार ट्रेवल करेगी, तो पहले 1 आवर में कितना ट्रेवल करती है ये फाइंड कर लेते हैं। Distance covered by the car in 3 hours equal to 195 kilometre. तो 1 आवर में कितना डिस्टेंस कवर करेगी कार, तो यहाँ पर लेस आवर तो लेस डिस्टेंस कवर करेगी, तो लेस के लिए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो 195 को डिवाइड कर देंगे 3 से। 3 आवर में जितना भी डिस्टेंस कार ट्रेवल करती है उसको अगर 3 से डिवाइड कर दें तो ये पता चल जाएगा कि 1 आवर में कितना डिस्टेंस कार ट्रेवल करेगी। अब 1 आवर का पता चल चुका है। क्वेश्चन में पूछा था 7 आवर्स में, तो मोर आवर्स मोर डिस्टेंस, ज़्यादा टाइम लगेगा तो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। तो ज़्यादा के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो 1 आवर में जो, जो भी डिस्टेंस है उसका 7 टाइम्स करेंगे और इसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर 3 एंड 195 ये दोनों ही 3 से डिविजिबल है, 3 से डिवाइड करते हैं, 3 वन जा 3 और 195 को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आएगी 65 और 65 इंटू सेवन करेंगे, 65 इंटू सेवन, और डिनोमिनेटर में 1 है तो उसे लिखने की जरूरत नहीं होती है जब डिनोमिनेटर में 1 हो। अब 65 इंटू सेवन करेंगे तो सॉल्व करने पे वैल्यू आएगी 455 किलोमीटर। हम यहाँ लिखेंगे hence the car will travel 455 kilometre in 7 hours with the same speed. इस तरह से क्वेश्चन नंबर 12 कंप्लीट होता है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13। Question number 13, a labourer earns रुपए 1980 इन 12 डेज। एक लेबर है जो 12 डेज में रुपए 1980 अर्न करता है। अब इसमें 2 पार्ट्स में क्वेश्चन है। फर्स्ट पार्ट में पूछा गया है how much does he earn in 7 days, वो 7 डेज में कितना अर्न करता है। और दूसरा ये पूछा गया है in how many days will he earn रुपए 2640, और वो कितने दिनों में रुपए 2640 अर्न कर पाएगा। तो फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं जिसमें पूछा गया है कितना अर्न करेगा 7 डेज में। तो हम पहले ये फाइंड करेंगे कि 1 डे में कितना वो अर्न करता है। तो पहले हम लिखेंगे कि 12 डेज में वो कितना अर्न करता है। फर्स्ट हमारा स्टेटमेंट यही होगा कि 12 डेज में वह रुपए 1980 अर्न करता है।
तो यहाँ पर लेबरर ट्वेल्व डेज में कितना अर्न करता है रुपए वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी। तो यहाँ लिखेंगे रुपए वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी। अब सेवन डेज में वो कितना अर्न करेगा, तो पहले हम वन डे का निकालते हैं। तो वन डे में वो लेस अर्न करेगा, more days more earning, less day less earning. तो लेस के लिए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो जो भी यहाँ वैल्यू रखी है रुपए वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी, इसको डिवाइड कर देंगे ट्वेल्व से, क्योंकि ट्वेल्व डेज में ये इतना अर्न करता है। तो वन डे में कितना अर्न करेगा, ट्वेल्व डे में जितना भी अर्न करता है उसको ट्वेल्व से ही डिवाइड कर देते हैं, तो वन डे में जो अर्न करने वाला है वो पता चल जाएगा। अब वन डे का पता चल चुका है, तो सेवन डेज का more days more earning, one day में अगर इतना तो सेवन डेज में ज्यादा अर्न करेगा, और ज्यादा के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो वन डे में अर्न करता है रुपए one thousand nine hundred eighty upon twelve, और सेवन डेज में इसका सेवन टाइम्स अर्न करेगा, तो सेवन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसे सॉल्व करते हैं तो वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, और जब इसे डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगी यहाँ पर वन सिक्सटी फाइव। तो यहाँ पे हमें मिलेगा one sixty five into seven, इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रोडक्ट यहाँ पर आएगा। जब इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रोडक्ट आता है one thousand one hundred fifty five. That means seven days में वो रुपए वन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव अर्न करेगा। यही इसका आंसर है। आंसर का स्टेटमेंट बनाना चाहे तो लिख सकते हैं। देयरफॉर ही अर्न्स रुपए one thousand one hundred fifty five in seven days. इस तरह से क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है। सेकंड पार्ट में पूछा है हाउ मेनी डेज, तो इसको सॉल्व करते हैं डेज के लिए। तो ये सेकेंड पार्ट हम यहाँ से सॉल्व करेंगे। In how many days will he earn रुपए 2640। तो हम ये फाइंड करेंगे कि वन रुपए अर्न करने में उसे कितने दिन लगते हैं। तो स्टेटमेंट इसका लिखते हैं यहाँ पर, in number of days he earns रुपए 1980 इक्वल टू 12। 1980 रुपए वो कितने दिन में अर्न करता है, 12। तो अब ये फाइंड करेंगे कि वन रुपए वो कितने दिन में अर्न करेगा। More earning more days, less earning less days, तो कम दिन लगेंगे अगर उसे वन रुपए ही अर्न करना है। तो लेस के लिए डिवाइड करते हैं, तो यहाँ डिवाइड करेंगे नेक्स्ट में, तो रुपए वन वो कितने दिन में अर्न करेगा, तो ट्वेल्व डेज में वो वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी रुपए अर्न करता है। तो ट्वेल्व को डिवाइड कर देंगे वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी से, तो वन रुपीज अर्न करने में लगा हुआ टाइम उस पता चल जाएगा, डेज पता चल जाएंगे। ठीक है, तो वन रुपए में इतना। अब पूछा क्या गया है, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फोर्टी रुपीज कितने दिन में अर्न करेगा, मोर रुपीज मोर डेज। अगर वन रुपए को अर्न करने में इतना दिन लग रहा है तो हमें ज्यादा रुपए अर्न करने हैं, तो उसे ज्यादा रुपए अर्न करने हैं तो ज्यादा टाइम लगेगा, मोर टाइम लगेगा। तो मोर के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं।
अब यहाँ पर उसे ज़्यादा रुपए अर्न करने हैं तो ज़्यादा दिन लगेंगे और ज़्यादा के लिए मल्टीप्लाई किया जाता है तो वन रुपये में को अर्न करने में उसे twelve upon one thousand nine hundred eighty days लगते हैं। तो रुपये two thousand six hundred forty earn करने में उसे इसका इतना टाइम्स लगेगा, यहाँ मल्टीप्लाई होगा। अब इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर 12 और 1980 दोनों 12 से डिविजिबल हैं। 12 को 12 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा और 1980 को 12 से डिवाइड करेंगे तो 165 आएगा। यहाँ पर ये वैल्यू आएगी 2640 अपान 165। अब 165 से डिवाइड करेंगे 2640 को, तो डिवाइड करके देख लेते हैं। तो 165 वन जा 165, इसे माइनस करेंगे तो यहाँ माइनस करते हैं तो 99 आता है। अब नेक्स्ट स्टेप में डिविडेंड से एक डिजिट नीचे आएगी तो ये जीरो नीचे आएगा। अब 165 सिक्स जा 990 होता है, या माइनस करेंगे तो यहाँ जीरो हो गया। दैट मीन्स डिवाइड करने पर रिजल्ट क्या आया, 16 आया। तो सेकंड का आंसर पूछा है हाउ मेनी डेज, तो आंसर हम लिख सकते हैं 16 डेज। 16 डेज में वो रुपए 2640 अर्न कर पाएगा। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 13 कंप्लीट होता है। आइए देखते हैं next question. Question number 14, the weight of 65 books is 13 KG. 65 books का वेट 13 केजी है। क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट में है what is the weight of 80 such books, तो 80 बुक्स का वेट कितना होगा। सेकंड पार्ट में पूछा गया how many such books weight 6.4 KG, और कितनी बुक्स होंगी जिनका वे 6.4 केजी होगा। Weight of 65 books equal to 13 KG, तो वन बुक का वेट क्या होगा, more books more weight, less book less weight. तो लेस के लिए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो 65 बुक्स का वेट 13 केजी है, तो 13 को 65 से डिवाइड कर दें, दैट मीन्स अपान में लिख देते हैं, तो वन बुक का वेट पता चल जाएगा। अब वन बुक का वेट पता चल चुका है, तो 80 बुक्स का वेट क्या होगा, तो मोर बुक्स मोर वेट, और मोर के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो वन बुक का जो भी वेट है दैट मीन्स 13 अपान 65, तो 80 बुक्स का वेट क्या होगा, वन बुक के वेट का 80 टाइम्स, दैट मीन्स 80 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वैल्यू केजी में है तो केजी में इसको लिखेंगे, ये होगा 80 बुक्स का वेट। अब इसे सॉल्व करते हैं, 13 वन जा 13, 13 फाइव जा 65, और 5 और 80 दोनों 5 से डिविजिबल है, 5 वन जब 5 और 80 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 16 आएगा। तो 1 इंटू सिक्सटीन सिक्सटीन के जी, डिनोमिनेटर में 1 है तो इसे लिखने की जरूरत नहीं है। तो वेट ऑफ 80 बुक्स क्या होगा, 16 के जी। यह इसका आंसर है। इसे हम यहाँ पे आंसर लिख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट का आंसर आ चुका है 16 के जी। अब इसका सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे। इसमें नंबर ऑफ बुक्स बोला है फाइंड करने के लिए। तो पहले हम ये देखेंगे कि नंबर ऑफ बुक्स कितनी है जिनका वेट 13 केजी है, वो 65 है। तो पहले इस तरह से इसका स्टेटमेंट लिखेंगे। तो number of books weighing 13 KG equal to 65, तो 1 केजी वेट कितनी बुक्स का होगा? More weight more books, less weight less books. तो लेस, लेस के लिए क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो यहां पर 65 को डिवाइड कर देंगे 13 से, 65.13। तो यहां पर 1 केजी वेट होगा 65.13 बुक्स का। इसे डायरेक्ट सॉल्व करना चाहे तो यहाँ सॉल्व कर सकते हैं या इकट्ठा या एक साथ बाद में सॉल्व करेंगे। अब number of books weighing 6.4 KG, तो यहाँ पर नंबर ऑफ बुक्स ज़्यादा होंगे क्योंकि वेट अब ज़्यादा हो गया है, मोर वेट मोर बुक्स। तो 6.4 केजी कितनी बुक्स का वेट होगा, तो 1 केजी बुक्स का वेट जो भी है उसको 6.4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब 13 वन जा 13, 13 फाइव जा 65, 6.4 इंटू फाइव करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी यहाँ पर 32। तो 32 बुक्स का वेट 6.4 केजी होगा। इसका स्टेटमेंट बनाना चाहे तो बना सकते हैं या आंसर यहीं पे लिख लेते हैं। तो चलिए इसका स्टेटमेंट बना लेते हैं। Therefore 32 such books weigh 6.4 KG. 6.4 KG कितनी बुक्स का वेट होगा, 32 सच बुक्स का वेट होगा। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 14 कंप्लीट होता है। इसके बाद के क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में सॉल्व किए जाएंगे।